तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं वर्ष 2020 का वार्षिक राशिफल। तो इस वर्ष जो है शुभ ग्रह योगों के प्रभाव के कारण 12 में से 5 राशियां भाग्यशाली रहेगी। इन 5 राशियों में है मेष, कर्क, सिंह, कुंभ और मीन राशि वाले लोग। इन्हें अपने कार्य क्षेत्र में प्रगति मिलेगी, यश मिलेगा और सफलता प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। वहीं अन्य राशि वालों को सितारों का साथ थोड़ा सा कम मिल पाएगा। तो अब हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वर्ष किन किन राशियों पर ढैय्या शनि व साढ़े साती का प्रभाव रहेगा। तो ढैय्या व शनि लघु कल्याणकारी पर यदि हम विचार करें तो 12 नवंबर 2017 से शनि जो है धनु राशि में भ्रमणशील है। यह 17 फरवरी 2020 तक रहेगा। तारीख 17 फरवरी 2020 से 3 अगस्त तक मकर राशि में शनि रहेगा। तो और तारीख 3 अगस्त से 13 नवंबर तक धनु में रह करके पुनः मकर राशि में प्रवेश कर जाएगा। इस प्रकार मकर के शनि में धनु राशि को अंतिम ढैया रहेगा और मकर राशि को दूसरा ढैया रहेगा। कुंभ राशि को साढ़े साती आरंभ होगी। मिथुन व तुला राशि को ढैया का प्रभाव रहेगा और धनु राशि में जब शनि होगा तब वृश्चिक को अंतिम ढैया रहेगा। धनु को दूसरा ढैया लगेगा। मकर को प्रथम ढैया का प्रभाव रहेगा। वृषभ व कन्या राशि को ढैया का प्रभाव रहेगा। तो इस वर्ष आपको अपनी राशि के अनुसार सफलता प्राप्त करने के लिए कौन-कौन से उपाय करना चाहिए, जानिए अब अपनी जन्म राशि के अनुसार इस वर्ष आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा कि आपकी राशि के लिए अनुकूल समय चल रहा है। सभी क्षेत्र में संतोष रहेगा, प्रगति के अवसर आपको मिलेंगे और कार्य में यश व सफलता व सम्मान की प्राप्ति होगी। सामान्य उतार चढ़ाव व संघर्ष की स्थिति बनी रहेगी। माता पिता व स्त्री व संतान से संतोष आपको रहेगा और समाज सेवा व राजनीति में अनुकूलता बनी रहेगी। तारीख 13 नवंबर से 10 फरवरी तक स्वतः और पत्नी को शारीरिक कष्ट, तनाव, अशांति, क्लेश होना संभावित है। 23 मार्च से मंगल गुरु शनि का मकर राशि में योग रहने से मिश्रित फलों की प्राप्ति होगी और आपको राजकाज में उत्तम स्थायी संपत्ति में वृद्धि होगी, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। वहीं स्वतः और पिता को शारीरिक कष्ट होना संभावित है। पिता के स्वास्थ्य का इस दौरान आपको ध्यान रखना आवश्यक रहेगा।
व्यापारी, अधिकारी, कृषक व सर्विस वाले सफल रहेंगे। विद्यार्थियों को परिश्रम करना होगा तभी लाभ की प्राप्ति होगी। तो इस वर्ष आपको क्या विशेष उपाय करना चाहिए जिससे यह पूरा वर्ष आपके लिए सफलतादायक रहे? तो आपको इस वर्ष भगवान शिव जी की पूजा आराधना बहुत ही शुभ फल प्रदान करेगी। तो इसके लिए आप प्रति सोमवार का व्रत करें। भगवान शिव के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके कच्चा दूध व जल उन्हें अर्पण करें और बिल्व पत्र पर चंदन लगा करके चढ़ावें। मिश्री अथवा मिठाई का भोग अर्पण करें। यथाशक्ति भगवान शिव जी का नाम मंत्र बैठ करके जाप करें। तो यह वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि को ढैया शनि का प्रभाव चल रहा है, जो अभी सत्रह फरवरी तक रहेगा। आगे पुनः वक्र गति से तीन अगस्त से साढ़े तीन मास तक रहेगा। यह समय आपके लिए प्रतिकूल समय रहेगा। भय, संशय, दुविधाएँ, कामकाज में अवरोध व माता पिता की चिंता आपको अधिक रहेगी। इस दौरान आपको सावधानी से कार्य करना होगा और 29 दिसंबर से 23 मार्च तक स्वतः और पत्नी को शारीरिक कष्ट रहेगा, तनाव, अशांति बनी रहेगी। जोखिम के कार्य से आपको बचना चाहिए और आगे पुनः 17 फरवरी से आप राहत अनुभव करेंगे और स्थिति में सुधार होने के योग रहेंगे। संतान से आपको संतोष मिलेगा, राजकाज की बाधाएँ आपकी दूर होगी। मन मजबूत करके कार्य को बढ़ाने का प्रयास आपको करना चाहिए। किसान व्यापारी को परिश्रम करना अति आवश्यक रहेगा। अधिकारी और सर्विस वालों को मध्यम समय रहेगा। विद्यार्थियों को भी परिश्रम करना पड़ेगा तभी लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। तो इस वर्ष आपको कौन से उपाय करना चाहिए जिससे यह वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहे? तो इस वर्ष आपको शनि व गुरु की आराधना करना बहुत ही श्रेष्ठ रहेगी। तो आप ढैया शनि के प्रभाव में रहेंगे। शनि की कृपा प्राप्त करने के लिए आप प्रति शनिवार का व्रत करें। शनि देवता को तेल व काले तिल अर्पण करें व गुरुवार का व्रत भी आप करें। भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना करें तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपके लिए यह वर्ष का पूर्वार्ध समय अनुकूल बना रहेगा। कामकाज में संतोष आपको मिलेगा। सर्विस वालों के लिए लाभप्रद समय रहेगा। आगे सत्रह फरवरी से मकर राशि के शनि में ढैया का प्रभाव रहेगा। शनि स्वराशि का होने से विशेष चिंता की बात नहीं रहेगी, किंतु आपके मन में भय व संशय दुविधाएँ हो सकती है। कामकाज भी सहज नहीं होकर के रुक रुक करके आपके संपन्न होंगे और 19 मार्च से 4 मास तक शारीरिक पीड़ा होना संभावित है। पिता का स्वास्थ्य इस दौरान कमजोर हो सकता है, अतः उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना आपको अति आवश्यक रहेगा। कारोबार में आपको तंगाई महसूस होगी, स्त्री संतान को शारीरिक पीड़ा होना संभावित है और स्वयं को भी चोट, एक्सीडेंट का भय रहेगा। वाहन का प्रयोग आपको सावधानी से करना चाहिए। व्यापारी, अधिकारी व किसानों के लिए मध्यम समय रहेगा।
सर्विस वाले व विद्यार्थी वर्ग के लिए भी मध्यम समय रहेगा। तो इस वर्ष हर क्षेत्र में सफलता पाने के लिए, विघ्न संकटों को दूर करने के लिए आपको इस प्रकार से विशेष उपाय करना चाहिए। आपकी राशि पर ढैया शनि का प्रभाव रहेगा। अतः शनि देवता की कृपा प्राप्त करने के लिए आप शनि मंदिर में प्रति शनिवार तेल का दान करें। शनिवार या मंगलवार का व्रत करें तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि के लिए यह वर्ष वैसे उत्तम है। प्रगति, यश, सफलता देने वाला रहेगा। कामकाज में यश वृद्धि के योग बनेंगे। नवीन कार्य की योजना आप बना सकते हैं, उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। इसके अलावा राजनीति से जुड़े लोगों के लिए अच्छे अवसर प्राप्त हो सकेंगे। तेरह नवंबर से डेढ़ महीने तक पीड़ादायक समय रहेगा। माता को भी कष्ट होना संभावित है। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। और तेईस मार्च से जुलाई तक स्वयं और पत्नी को शारीरिक कष्ट होना संभावित रहेगा। चोट, एक्सीडेंट, भय अथवा शस्त्र चिकित्सा होना भी संभावित है। खान पान पथ्य का ध्यान इस दौरान आपको रखना होगा। आपको पेट से संबंधित रोग होना संभावित है। संतान के लिए यह समय शुभ रहेगा। तीर्थ यात्रा के योग आपके लिए बनेंगे। व्यापारी, अधिकारी, किसान व सर्विस वाले इस दौरान सफल रहेंगे। विद्यार्थी वर्ग को अधिक परिश्रम करना होगा, तभी आपको सफलता मिल पाएगी। तो इस वर्ष आपको यह विशेष उपाय करना चाहिए जिससे पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहे। तो इस वर्ष जो है ग्रह योग आपके लिए सामान्य है, फिर भी आप हर विघ्न संकट बाधाओं से बचने के लिए भगवान गणेश जी और दुर्गा जी की श्रद्धा पूर्वक पूजा आराधना करें तो यह वर्ष आपके लिए अति शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है सिंह। तो सिंह राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपके लिए यह वर्ष उत्तरोत्तर प्रगति देने वाला रहेगा। आपको यश मिलेगा, सफलता मिलेगी। आत्मविश्वास के साथ परिश्रम पूर्वक कार्य को करते रहें, सफलता आपको अवश्य प्राप्त होगी और राजकाज भाग्य के मान से अनुकूल समय रहेगा। शरीर स्वास्थ्य में स्नाविक रोग, पेट के विकार और हाजमे के दोष होना संभावित है। संतान से आपको संतोष रहेगा। माता पिता को शारीरिक पीड़ा होना संभावित है। उनके स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा और मई जून में स्वयं और पत्नी को शारीरिक कष्ट और अशांति होना संभावित है। जुलाई अगस्त में स्वतः को पेट के रोग होना संभावित है। परिवार में अशांति, तनाव और तंगाई रहेगी। वर्ष के आरंभ में तीर्थ प्रवास के योग भी बन सकते हैं। शुभ व धार्मिक कार्य में व्यय अधिक होगा। व्यापारी, अधिकारी, किसान और सर्विस वाले व विद्यार्थी इस वर्ष सफल रहेंगे। तो इस वर्ष आपको विशेष उपाय इस प्रकार से करना चाहिए। इस वर्ष ग्रह योग जो है आपके लिए उत्तम रहेंगे। इस वर्ष आप हर प्रकार की बाधाओं को दूर करने के लिए भगवान गणेश जी एवं शिव जी की पूजा आराधना करें तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि पर ढैया शनि का प्रभाव चल रहा है। इसका प्रभाव 17 फरवरी तक रहेगा। पुनः 3 अगस्त से 13 नवंबर तक भी वक्री शनि से ढैया का प्रभाव रहेगा।
कन्या राशि का शनि मित्र ग्रह है, अतः विशेष प्रतिकूलता नहीं रहेगी, किंतु मन आपका कमजोर रहेगा। भय, संशय, दुविधाओं के साथ कारोबार में बाधाएं और अवरोध भी आ सकते हैं। माता पिता के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। वर्ष के आरंभ से दिसंबर तक तनाव, तंगाई, अशांति व क्लेश रहेगा। स्वास्थ्य में गले व पेट से संबंधित रोग उत्पन्न हो सकते हैं और परिवार से परिवार में भी कुछ तनाव उत्पन्न हो सकता है। इसके अलावा फरवरी से तीन मास में माता व संतान को पीड़ा होना संभावित है, किंतु कारोबार व राज्य में आपको अनुकूलता बनी रहेगी। जुलाई अगस्त में स्वयं और पत्नी को शारीरिक कष्ट होना संभावित रहेगा। व्यापारी, अधिकारी, सर्विस वाले के लिए यह समय मध्यम रहेगा। किसान व विद्यार्थी वर्ग के लिए अनुकूल समय रहेगा। तो इस समय विशेष उपाय आपको करना चाहिए जिससे यह वर्ष आपके लिए अच्छा रहे। तो आपकी राशि पर ढैया शनि का प्रभाव रहेगा, अतः आप शनि देवता को प्रसन्न करने के लिए आप मंगलवार या शनिवार का व्रत अवश्य करें। शनि देवता को तेल अर्पण करें, तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। यह वर्ष आपके लिए मिश्रित परिणाम देने वाला रहेगा। वर्ष का पूर्वार्ध अनुकूल प्रगति देने वाला है। कारोबार में आपको सफलता मिलेगी, उपलब्धि प्राप्त होगी। इसके अलावा राजनीति से जुड़े लोगों को प्रगति के अवसर मिलेंगे। शुभ मंगल कार्य अथवा तीर्थ प्रवास के योग बन सकते हैं। और 13 नवंबर से डेढ़ मास व 23 मार्च से 5 मई तक के समय संघर्ष, तनाव, अशांति, शारीरिक कष्ट, माता पिता को पीड़ा होना संभावित है। और 17 फरवरी से आपकी राशि पर ढैया शनि का प्रभाव रहेगा। तुला राशि का शनि मित्र ग्रह है और कारक भी है, अतः ढैया का विशेष प्रतिकूल प्रभाव नहीं रहेगा, किंतु आपके मन में भय संशय रहेगा। स्थायी संपत्ति में वैसे आपके वृद्धि होगी। मकान, जमीन जायदाद में व्यय अधिक हो सकता है। व्यापारी और अधिकारी, सर्विस वाले, किसान व विद्यार्थी वर्ग के लिए समय अनुकूल रहेगा। तो इस वर्ष विशेष उपाय आपको इस प्रकार से करना चाहिए जिससे पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहे। तो आपकी राशि पर इस वर्ष ढैया शनि का प्रभाव रहेगा, अतः आप प्रति शनिवार शनि देवता को तेल अर्पण करें और मंगलवार का व्रत करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि पर चल रही साढ़े साती का अंतिम ढैया चल रहा है, जो 17 फरवरी 2020 तक समाप्त हो जाएगा। एक लंबे समय से संघर्ष व अनेक संकटों का सामना करना पड़ा है। अपने अभिन्न लोगों के व्यवहार और उनके द्वारा दिए गए धोखों को आपने भोगा है, किंतु अब उतरते हुए शनि में राहत की परिस्थितियों में सुधार तथा कारोबार में सुधार होते जाएंगे। तारीख 13 नवंबर से 3 मास में अपव्यय हो, होना संभावित है। शारीरिक कष्ट तथा परिवारजनों से असंतोष भी रहेगा।
मई जून में माता पिता को कष्ट होना संभावित है। प्रॉपर्टी की उलझन व पेट के रोग होना संभावित है। भाई बंधुओं के व्यवहार से असंतोष रहेगा। वर्ष के उत्तरार्ध में तीर्थ प्रवास के योग बन सकते हैं और व्यापारी, अधिकारी व किसान सर्विस वालों को वर्ष का उत्तरार्ध का जो समय है उत्तम रहेगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए यह वर्ष काफी शुभ फलदायी रहेगा। फिर भी आपको परिश्रम करना पड़ेगा, तभी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। तो इस वर्ष आपको कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे पूरा वर्ष आपके लिए शुभ रहे? इस वर्ष ढैय्या शनि से आपको राहत मिल जाएगी। इस वर्ष आप भगवान शिव एवं गणेश जी की श्रद्धा पूर्वक पूजा आराधना करें तो यह पूरा वर्ष जो है आपके लिए अति शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है धनु। तो धनु राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। इस वर्ष आपकी राशि पर साढ़े साती का दूसरा ढैया चल रहा है। अंतिम चरण 17 फरवरी 2020 से लगेगा। दूसरे ढैये में उतार चढ़ाव के साथ कुछ राहत अनुभव होगी, किंतु अभी भी मन में भय, संशय, दुविधाएं आपके चल रही है। अंतिम चरण में शनि स्वराशि का होने से चिंता की कोई बात नहीं है, फिर भी जोखिम के कार्य इस वर्ष आपको नहीं करना चाहिए। किसी पर विश्वास करके कार्य आप नहीं करें। वर्तमान में बृहस्पति की अनुकूलता से स्त्री संतान व भाग्य के मान से संतोष आपको रहेगा। जनवरी में व्यय विशेष होगा, अप्रैल में क्लेश होगा। अशांति और शरीर पीड़ा होना संभवित है। कारोबार के लिए वर्ष का उत्तरार्ध उत्तम रहेगा। व्यापारी, किसान, अधिकारी को मध्यम समय रहेगा। सर्विस करने वाले व विद्यार्थी वर्ग के लिए अनुकूल समय है। वर्ष में शनि की आराधना आपके लिए वैसे ठीक रहेगी। तो इस वर्ष आपको कौन से विशेष उपाय करना चाहिए? इस वर्ष आपकी राशि पर साढ़े साती का अंतिम चरण रहेगा। अतः आप वर्ष भर प्रति शनिवार शनि मंदिर में तेल का दीपक जलावें और शनि देवता को तेल अर्पण करें, श्रीफल यानी नारियल चढ़ावें। शनिवार या मंगलवार का व्रत करें तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि पर शनि की साढ़े साती चल रही है। इसमें प्रथम ढैया 17 फरवरी 2020 को पूर्ण होकर के दूसरा चरण आरंभ हो जाएगा। प्रथम चरण में जिसका जन्म में शनि दूषित है, उन्हें अति संकट देखना पड़ा है। अपमान, असम्मान और जेल तक की यात्रा के योग बने थे। सन 2018 से विशेष संकटपूर्ण संकटपूर्ण जिनका समय था। वर्ष के आरंभ के कुछ राहत होगी। फरवरी में शनि के परिवर्तन से क्रमशः अनुकूलता के लक्षण आपके लिए बनेंगे। माता पिता की चिंता आपको रहेगी और पत्नी की शरीर पीड़ा संतान के लिए शुभ समय रहेगा। 19 मार्च से गुरु, शनि व मंगल का मकर में योग संघर्ष सूचक रहेगा। स्वतः व स्त्री के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी। चोट, एक्सीडेंट या शस्त्र चिकित्सा होना संभवित है। अगस्त से आपको वैसे राहत मिल जाएगी। व्यापारी, अधिकारी व किसान संघर्ष में रहेंगे। सर्विस वाले व विद्यार्थी को यश की प्राप्ति होगी। तो इस वर्ष आपको कौन सा विशेष उपाय करना चाहिए जिससे पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहे?
तो इस वर्ष आपकी राशि पर साढ़े साती का दूसरा चरण रहेगा। चरण आरंभ हो जाएगा, अतः आप मंगलवार का व्रत अवश्य करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें। प्रति शनिवार शनि मंदिर में जाएं, तेल अर्पण करें, काला वस्त्र चढ़ावें, तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के लिए यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपके लिए वर्ष के आरंभ चार पांच मास अनुकूलता का समय रहेगा, लाभप्रद समय रहेगा, यश सफलता प्राप्त होगी और 17 फरवरी 2020 से शनि की साढ़े साती आपको आरंभ होगी। स्वराशि का शनि जो आपकी राशि का स्वामी है, अतः विशेष चिंता की बात नहीं रहेगी। किंतु पत्रिका में शनि की स्थिति दूषित यदि हो तो उन्हें यह समय संकट कारक रहेगा। अपव्यय, मुकदमे, मामलों की उलझन तथा बंधन के योग आपके लिए बन सकते हैं। आरंभ में 13 नवंबर तक वाद विवाद आपके हो सकते हैं। मई जून में संघर्ष हो सकता है, अशांति व शरीर में पीड़ा हो सकती है। 19 मार्च से 18 जुलाई तक स्वतः पत्नी को पीड़ा, चोट, एक्सीडेंट का भय होना संभावित है। खान पान में पथ्य का ध्यान आपको रखना चाहिए, सावधानी रखना चाहिए। जोखिम का कार्य आपको नहीं करना चाहिए। किसी से कर्ज इस दौरान आपको नहीं लेना चाहिए। व्यापारी, अधिकारी, किसान संकट में रहेंगे। सर्विस वाले व विद्यार्थी वर्ग के लिए सफलतादायक समय रहेगा। तो इस वर्ष आपको कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे पूरा वर्ष आपके लिए शुभ व सफलतादायक रहे? तो इस वर्ष शनि की साढ़े साती आपकी राशि पर आरंभ होगी, पहला चरण रहेगा। अतः आप शनि देवता की प्रसन्नता के लिए शनिवार या मंगलवार का व्रत करें। साथ ही प्रति शनिवार शनि मंदिर में तेल का दान करें, तेल का दीपक जलावें, तो पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार यह वर्ष इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि के लिए व्यतीत समय दो वर्ष उत्तम समय वाला चल रहा है। यह वर्ष भी उपलब्धि वाला रहेगा। स्थायी संपत्ति में आपके वृद्धि होगी। मकान, वाहन का सुख, कारोबार में कुछ नवीन करने का विचार आप कर सकते हैं। इसके अलावा राजनीति से जुड़े लोगों को विशेष अवसर की प्राप्ति होगी। माता पिता व परिवार के लिए अति शुभ समय रहेगा। परिवार में शुभ मंगल कार्य होना संभावित है। तीर्थ यात्रा के योग आपके लिए बन सकते हैं और आरंभ में दिसंबर तक स्वतः को पेट के रोग होना संभावित है। पत्नी को शारीरिक पीड़ा होना संभावित है। मई जून में व्यय अधिक होना संभावित है। स्वास्थ्य कमजोर रहेगा और अप्रैल से साढ़े तीन मास तक संतान की चिंता आपको रहेगी। साथियों का सहयोग कष्ट के समय में आपको मिलेगा और व्यापारी, अधिकारी, किसान, सर्विस वाले व विद्यार्थी वर्ग इस वर्ष सफलतादायक इनके लिए समय रहेगा। तो इस वर्ष कौन सा उपाय आपको करना चाहिए जिससे यह पूरा वर्ष आपके लिए सफलतादायक रहे? तो इस वर्ष ग्रह योग वैसे आपके लिए उत्तम बने हुए हैं, फिर भी आप शुभ फलों को सुनिश्चित करने के लिए इस वर्ष आप भगवान शिव व गणेश जी की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करें तो यह पूरा वर्ष आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह वार्षिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।